नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, हर मुर्गी पालक भाई परेशान होता है मुर्गियों के फीड के लिए। हाँ दोस्तों, दिन ब दिन फीड की बढ़ने वाली कीमतों की वजह से मुर्गी पालन का व्यवसाय बहुत अच्छा दिखते हुए भी दोस्तों वहां पर कभी कभी घाटे का सौदा हो रहा है। ऐसे में दोस्तों, अगर आप गेहूं चावल का इस्तेमाल मुर्गी पालन के व्यवसाय में सही तरीके से करोगे तो उसके माध्यम से आपका फीड का खर्चा भी कम हो जाएगा और आपकी मुर्गियों में दोस्तों वहां पर जो आवश्यक घटक उसके शरीर के अंदर मौजूद होने चाहिए वह सभी घटक होने के कारणवश आपके मुर्गियों के फार्म से होने वाला उत्पन्न भी बढ़ेगा। ऐसे में दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे कि मुर्गी पालन के व्यवसाय में गेहूं चावल का इस्तेमाल बारह माह कैसे करना चाहिए, गेहूं चावल का इस्तेमाल करते हुए कौन सी बातों को ध्यान में रखना चाहिए और ऐसा माना और कहा जाता है कि गेहूं का इस्तेमाल अगर हम तेज गर्मी में करेंगे तो उसका साइड इफेक्ट हो सकता है। दोस्तों, गेहूं और चावल का इस्तेमाल बारह माह कर सकते हैं क्योंकि मुर्गी पालन के व्यवसाय को हम गेहूं चावल से जुदा नहीं कर सकते हैं। ऐसे में दोस्तों, अगर आपको बारह माह गेहूं चावल का इस्तेमाल करना है कि जो सबसे सस्ता आपको मटेरियल मिलता है, तो दोस्तों इसके लिए यह वीडियो अंत तक देखना होगा क्योंकि सर्दी हो, बरसात हो या हो फिर गर्मी, बारह माह आप मुर्गियों के फार्म के लिए फीड के दौरान दोस्तों यहाँ पर गेहूं और चावल का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन कैसे, जानने के लिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए बिना स्किप किए हुए। वीडियो अगर पसंद आए तो जरूर एक लाइक कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा किसान भाइयों के और मुर्गी पालक भाइयों के पास भेजने के लिए शेयर कर दीजिए। इसके लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर भी कर सकते हो। रहा होगा आपका Subscribe करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी जो है दोस्तों, मुर्गी पालन में होने वाला फीड का खर्चा, जो यह फीड का खर्चा घटाने में कामयाब हो गया, सफलता उसके लिए दोस्तों बहुत टेढ़ी खीर नहीं है। ऐसे में दोस्तों फिर गेहूं चावल का इस्तेमाल किए बिना हम मुर्गियों पर होने वाला फीड का खर्चा कम कर भी नहीं सकते हैं।
तो इसके लिए क्या और कैसे करना पड़ेगा तो देख लीजिए दोस्तों। इसके लिए हमें क्या करना है कि गेहूं और चावल के अंदर कौन से तत्व होते हैं और कौन से रसायन होते हैं कि जिनका इस्तेमाल जब जब हमें करना पड़ेगा तो वो कैसे और कितने लेवल पर करना पड़ेगा, ताकि बारह माह में मौसम में होने वाले बदलाव को हम यहाँ पर एडजस्ट कर पाए। इसके अनुसार देखेंगे तो दोस्तों बहुत ही आसान बात है। कैसी? तो दोस्तों यहाँ पर मुर्गी पालन के व्यवसाय के लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों ऊर्जा का स्रोत। मुर्गियों के शरीर में ताकत रहेगी तो ही अंडा बन पाएगा दोस्तों। ऐसे में आपको पता होना चाहिए कि मुर्गियों के लिए एनर्जी देने का काम करता है दोस्तों गेहूं, चावल, मकाई, बाजरा और ज्वार। दोस्तों इनमें से बात करेंगे आज गेहूं और चावल की। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि गेहूं एक ऐसे तत्व में मौजूद होता है कि जिसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स भर भर के होते हैं, जिसका इस्तेमाल करने से ए टी पी की ऊर्जा तैयार होती है और इस ऊर्जा और उष्णता के कारणवश मुर्गियों के अंदर ताकत आ, आ जाती है और अंडा बनाने के लिए जो हीट चाहिए होती है वह भी मिल जाती है। दोस्तों आपको पता होगा कि सर्दियों का मौसम या फिर दोस्तों बरसात का मौसम, ऐसे में मुर्गियों के शरीर में अगर हीट कम हो गई तो अंडों का प्रोडक्शन घटते हुए दिखाई देता है, खास तौर पर दोस्तों दिसंबर और जनवरी के माह में। ऐसे में दोस्तों आपको एक बात यहाँ पर देखनी और जाननी होगी कि बाहर के तापमान को हम चैलेंज नहीं कर सकते और मुर्गी के शरीर के अंदर के तापमान को भी चैलेंज नहीं कर सकते, लेकिन हम क्या कर सकते हैं कि मुर्गियों के शरीर का तापमान बढ़ा सकते हैं दोस्तों गेहूं देकर। हाँ दोस्तों, गेहूं के अंदर जो हीट होती है वह बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव होती है, लेकिन इसका इस्तेमाल कैसे करना चाहिए बारह माह देख लीजिए। तो दोस्तों गेहूं के इस्तेमाल की बात करें तो सर्दियों के मौसम में अगर तापमान बहुत घटता है तो प्रतिदिन आप पच्चीस ग्राम तक गेहूं का इस्तेमाल प्रति मुर्गी कर लीजिए, और तापमान समझो बीस डिग्री से ऊपर हो और ठीक है सुहावना हो तो ऐसे में दोस्तों बीस ग्राम तक आप गेहूं का इस्तेमाल कीजिए। गेहूं का आदर्श इस्तेमाल सर्दी से लेके बरसात का बरसात तक दोस्तों आपको इन आठ से लेके नौ माह के भीतर दोस्तों पंद्रह से लेके पच्चीस ग्राम में करना है, यानी कम से कम पंद्रह ग्राम और अधिक से अधिक दोस्तों यहाँ पर पच्चीस ग्राम तक आपको इसका इस्तेमाल करना है। उसके बाद दोस्तों बात आती है गर्मियों के, लेकिन गर्मियों के फरवरी और मार्च माह में आप तो भी पंद्रह ग्राम तक यहाँ पर गेहूं का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको क्या करना है कि जैसे ही गर्मी वहां पर तेज शुरू होगी, जो गर्मी शुरू कब होगी दोस्तों, अप्रैल और मई के माह में, जब गर्मी का पारा पैंतीस डिग्री सेल्सियस से बहुत ज़्यादा ऊपर चला जाता है तो दोस्तों मुर्गियों को वहां पर जो है दोस्तों लड़ना पड़ता है इस तापमान के साथ। और इसीलिए दोस्तों आप तेज़ गर्मी में गेहूं का इस्तेमाल ना करें, लेकिन गेहूं का इस्तेमाल तेज़ गर्मी में अलग तरीके से आप कर सकते हो। हाँ दोस्तों, मुर्गियों को गर्मी के मौसम में पानी की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे में अप्रैल और मई के माह में आपको दोस्तों गेहूं को डायरेक्टली देने की जगह पर दोस्तों हाइड्रोपोनिक तरीके से उनको आठ दिन तक भिगो भिगोकर बिना मिट्टी के दोस्तों उनको वहां पर स्प्रेड आउट करना है और उसके माध्यम से दोस्तों आपको गेहूं देना है। ये बहुत ही ज़्यादा पोषक तत्व माना जाता है कि जिसमें दोस्तों अलग विधि का इस्तेमाल करके गेहूं का इस्तेमाल गर्मियों के मौसम में भी किया जा सकता है। इसलिए गेहूं का इस्तेमाल आप एक नहीं, दो नहीं तो तीनों मौसम में बारह माह तीन सौ पैंसठ दिन कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों अलग अलग तरीके से। तेज गर्मी में हाइड्रोपोनिक गेहूं और दोस्तों साधारण स्थिति में आप कम ज़्यादा प्रमाण लेते हुए पंद्रह से पच्चीस ग्राम तक गेहूं का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके कारणवश मुर्गियों के शरीर के अंदर का तापमान बढ़कर अंडों का प्रोडक्शन बढ़ता है दोस्तों, हीट की वजह से आने वाली बीमारियों का प्रतिशत घटता है और साथ ही में दोस्तों हमारा जो फीड का खर्चा है वह भी दोस्तों एक लेवल पर रह जाता है, क्योंकि गेहूं जो राशन वाला मिलता है दोस्तों बहुत ही सस्ता मिलता है। उसके बाद दोस्तों चावल, चावल का इस्तेमाल बारह माह तक दोस्तों आप कर सकते हो, लेकिन इसका इस्तेमाल कांस्टेंट पंद्रह ग्राम तक कीजिए, इससे ज़्यादा या कम मत दीजिए। कभी कभार दो चार ग्राम प्लस माइनस हो गया तो दिक्कत की बात नहीं है। इस तरीके से गेहूं चावल का इस्तेमाल करने से मुर्गियों के शरीर में हम वहां पर बहुत आयात दोस्तों यहाँ पर जो है मुर्गियों के शरीर की हीट तो बढ़ा सकते हैं, साथ ही में दोस्तों हमारा फीड का खर्चा ना बढ़ाते हुए। लेकिन दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जो आटे की वहां पर चक्की होती है उसके नीचे जो आटा गिरा हुआ होता है वह गेहूं, चावल, बाजरा, मकाई का भी हो तो इन सभी को लाकर दोस्तों आप मिक्स करके भी वहां पर इसके साथ आप फीड के तौर पर दे सकते हो, क्योंकि ये पाँच से लेकर आठ रुपए प्रति किलो के भाव पर मिलता है। जो भारतवर्ष के फीड के रेट को देखे तो दोस्तों तकरीबन पाँच गुना कम यानी बीस ही प्रतिशत में आपको वहां पर मिलता है। इससे अस्सी प्रतिशत आपकी खर्चे की राशि बच जाती है। तो ये दोस्तों बहुत छोटी छोटी बातें हैं, इनको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इन बातों को ध्यान में रखते हुए आप सौ प्रतिशत दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय में इतिहास को वहां पर बनते हुए देख सकते हो। दोस्तों ये छोटी छोटी बातों को आप भूल जाते हो, प्रतिदिन पंद्रह बीस तीस आपके मन में जितना आए फीड खिलाते हो। दोस्तों ऐसे से मुर्गियों का पेट भरेगा लेकिन पोषित आहार उनको नहीं मिलेगा। जब तक बैलेंस डाइट यानी संतुलित आहार उनको नहीं मिलेगा तब तक सही मायने में मुर्गी सही तरीके से ना अंडों का प्रोडक्शन बढ़ा पाएगी ना दोस्तों बीमारियों के खिलाफ लड़ पाएगी। ऐसे में आपको क्या लगता है कि आपकी कुछ गलती हुई होगी तो दोस्तों सुधार लीजिए और कोई समस्या होगी तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेज दीजिए। इस तरीके से करिए दोस्तों आप गेहूं और चावल का इस्तेमाल, बहुत ही ज़्यादा आपका हो जाएगा फायदा।
कमेंट्स में समस्या भेजते हुए वीडियो देखते हुए पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास भेजने के लिए शेयर कर दीजिए। उसके लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर भी कर सकते हैं। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो समय समय पर आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसे एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।